राधे राधे मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि D naam के जातक एवं i Naam के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का वैवाहिक जीवन, इन दोनों का दाम्पत्य जीवन कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। तो दोस्तों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि D naam के जातक एवं i Naam के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का संबंध कैसा होगा। दोस्तों, इस नाम के दोनों जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों के बीच में बनने वाला संबंध बहुत ज़्यादा शानदार होता है, क्योंकि इस नाम के दोनों लोगों के भीतर लगभग एक समान गुण होता है। इस नाम के दोनों जातक अपने अपने जीवन को एक समान तरीके से जीने का प्रयास करते हैं एवं इस नाम के दोनों जातक बहुत ज़्यादा घरेलू होते हैं एवं अपने घर पर अपने घर वालों के साथ समय बिताना इस नाम के लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद होता है। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक बहुत ज़्यादा गर्म, मिलनसार एवं देखभाल करने वाले होते हैं। इस नाम के लोगों का रवैया बहुत ज़्यादा नरम एवं विचारशील होता है एवं इस कारण से इस नाम के लोगों की सराहना बहुत ज़्यादा की जाती है। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक अपने दाम्पत्य जीवन में या अपने घर वालों, अपने प्रियजनों के प्रति बहुत ज़्यादा समर्पित होते हैं। दोस्तों, इस नाम के लोगों को एकांत में रहना, शांति में रहना बहुत ज़्यादा पसंद होता है, क्योंकि D naam के जातक बहुत ज़्यादा भावुक होते हैं। इस नाम के जातक अपने परिवार एवं अपने परिचित लोगों के साथ में हमेशा जुड़े रहने का प्रयास करते हैं।
एवं इस नाम के लोगों का अपने जीवन के प्रति दृष्टिकोण बहुत ज़्यादा जमीनी होता है। मित्रों, D नाम के जातक एवं i नाम के जातक, इस नाम के लोगों के गुण एवं अवगुण को मिलाने के बाद यदि इनके दाम्पत्य जीवन, इनके वैवाहिक जीवन की बात करें तो इन दोनों का संबंध बहुत ज़्यादा मजबूत एवं शानदार होगा। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का वैवाहिक जीवन बहुत ज़्यादा मजबूत एवं शानदार होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद।